Hello Dosto, welcome back to appsupdate YouTube channel. दोस्तों आज मैं बताऊंगा, अगर आप my bijulee app use करते हो जिसमें आप जो करंट का बिल होता है उसमें पे करते हो, लेकिन कभी-कभी आप जब भी ऑनलाइन से पैसे भरना चाहते हो, जो कि आपका my bijulee app है उसमें आप पैसा ऐड करना चाहते हो लेकिन ऐड नहीं हो रहा है, रिचार्ज का कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तो आज मैं बताऊंगा my bijulee app में आप सही तरीके से कैसे रिचार्ज कर सकते हो, आपके फ़ोन में पेटीएम हो या फ़ोनपे हो या गूगल पे हो उसके थ्रू। तो इस वीडियो को थोड़ा टाइम निकाल के शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही चैनल appsupdate में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना देर करे चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं, वीडियो को आपको कर देना है लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना होगा। और इसके साथ साथ जो वीडियो देख रहे हो इसमें आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना होगा, जैसे दोस्त लोगों ने कमेंट किया तो आपको भी एक कमेंट कर देना होगा, my bijuli, my bijulee app recharge, ये एक कमेंट कर देना होगा, क्योंकि ये कमेंट कमेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, जो आपके फ़ोन में my bijulee app है जिसमें आपको करंट का बिल पे करना होता है, उसमें बहुत लोग ये प्रॉब्लम करते थे कि बिल पे करना नहीं आता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो मेरा कंज्यूमर नंबर यहाँ पे आ गया, मैं क्लिक करता हूँ तो आपको भी इस तरफ से लॉगिन तो करते हो, लेकिन यहाँ पे योर करंट बैलेंस, जैसे कि मेरा अभी बैलेंस माइनस में लगा हुआ है देख सकते हो, तो मैं इसको अभी रिचार्ज करूँगा। तो आपको भी रिचार्ज करने के लिए सबसे पहले देखना है यहाँ पे करंट बैलेंस, इसमें चेक कर सकते हो कितना बैलेंस आपका है और लास्ट रिचार्ज आपने कब किया था यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद आपको रिचार्ज करने के लिए सिंपली वेलकम के साइड पे इसमें आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे रिचार्ज हिस्ट्री और प्रीपेड रिचार्ज, तो आपको करना क्या होगा, ये जो प्रीपेड रिचार्ज है ना, प्रीपेड रिचार्ज पे आपको क्लिक कर देना होगा। और इसमें क्लिक कर देने के बाद इसके बाद इंटर रिचार्ज अमाउंट, जैसे कि अभी माइनस लगा हुआ है वन वन नाइन, तो अभी इंटर रिचार्ज अमाउंट कितना रिचार्ज करना चाहते हो, जैसे कि मैं अभी तीन हज़ार, तीन हज़ार दो सौ रिचार्ज करूँगा, जैसे यहाँ पे दे दिया। और दे देने के बाद फिर कन्फर्म करता हूँ और वही तीन हज़ार दो सौ जैसे कन्फर्म किया। कन्फर्म कर देने के बाद फिर ईमेल, आपको यहाँ पे ईमेल दे भी सकते हो और नहीं भी दोगे फिर भी चलता है। तो मैं यहाँ पे चलो दे देता हूँ ट्रेंडिंग, आपका ईमेल एड्रेस दोगे तो आपका ईमेल एड्रेस पे एक, आ, मतलब रिसर्च जो किया उसका ये भेज देता है, प्रूफ भेज देता है। तो आपको, आपको करना क्या होगा, आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पे दे देना होगा। दे देने के बाद डन कर देना होगा। उसके बाद मेक पेमेंट कर देना होगा। जैसे मेक पेमेंट कर दोगे, मेक पेमेंट कर देने के बाद यहाँ पे देखो, जैसे कि अभी मैं पेमेंट अमाउंट कितना ऐड किया, थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड इतना ऐड करूँगा। तो यहाँ पर क्रेडिट कार्ड आता है, डेबिट कार्ड आता है, अदर डेबिट कार्ड। तो आप क्या करते हो, यूपीआई से करना है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड में उसमें प्रॉब्लम हो जाता है कभी-कभी, लेकिन यूपीआई में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होता है। तो आपको यूपीआई सिलेक्ट करना है।
और जैसे यूपीआई सिलेक्ट करोगे तो भीम यूपीआई आएगा, तो आपको मेक प्लीज़ मेक पेमेंट पे करना होगा। उसके बाद B P I V P I मतलब U P I I D, enter your U P I D. तो आपको करना क्या होगा, आपका यू पी I I D यहाँ पे डालना होगा। और बहुत लोग ये सोचते हैं कि U P I I D क्या है। जैसे कि दोस्तों आप फ़ोन पे यूज़ करते हो या तो आप गूगल पे यूज़ करते हो या पेटीएम यूज़ करते हो, तो उसमें जाना है आपको, आपके फ़ोन पे या पेटीएम पे जाना है। जाने के बाद आपका प्रोफाइल पे क्लिक कर देना होगा। उसमें जैसे क्लिक करोगे तो U P I I D लिखा रहेगा, देख सकते हो। जैसे कि मेरा U P I I D दिखा रहा है आसिफुज़्ज़मान at the rate P M Paytm. तो यही U P I I D मैं यहाँ पे डाल दूंगा। जैसे कि मुझे मैं याद कर लिया तो आप देख सकते हो। उसके बाद आपका जो U P I I D है वो यहाँ पे डाल देना है। जैसे कि मैं मेरा डालता हूँ आसिफुज़्ज़मान एट द रेट, ये देखो जैसे मेरा U P I D मैंने डाल दिया, तो आपको भी आपका U P I D डाल के मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद मेक पेमेंट पे जैसे क्लिक करोगे, क्लिक कर देने के साथ साथ ऊपर जो देख रहे हो आसाम पावर बैंक इस तरफ से आ रहा है, जो कि आपका पेटीएम हो चाहे जिससे भी आपने यू पी I D दिया, तो टैप टू पे पे क्लिक कर देना होगा। और जैसे ही टैप टू पे पे क्लिक करोगे उसके बाद आपका आई सी जो भी बैंक होगा उसमें आएगा। उसके बाद पे सिक्योरली इसमें क्लिक करना होगा और फिर प्रोसेस टू पे, ठीक है, इसमें क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद जो भी आपका बैंक का यू पी I I D का पासवर्ड होगा वो दे देना होगा। देने के बाद सबमिट कर देना होगा। और जैसे सबमिट कर दोगे, सबमिट कर देने के साथ साथ वो बिल पे हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे पे हो गया। और उसके बाद फिर से आपको दोबारा मिनिमाइज करके यहाँ पे आना है। और जैसे आओगे तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, कैंसिल नहीं करना है जब तक थैंक यू नहीं आता है। जैसे कि यहाँ पे ट्रांजैक्शन हमारी देख सकते हो, ट्रांजैक्शन सक्सेस, और यहाँ पे thank you your payment has been successfully received as shown. और यहाँ पे देख सकते हो ट्रांजैक्शन डिटेल्स। तो आपको करना क्या होगा, इसको एक स्क्रीनशॉट लेना है ताकि फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। और जैसे यहाँ पे मैं अभी स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, जैसे स्क्रीनशॉट ले लिया उसके बाद आपको करना क्या होगा, बैक आ जाना होगा और फिर are you sure want to leave this screen confirm कर देना होगा। उसके बाद देखो जो मेरा बैलेंस था 101 माइनस था, अभी देखो बैलेंस जो 3200 का करवाया और अभी बैलेंस दिखा रहा है 3080 रुपया। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो यही वो यहाँ पे बैलेंस दिखा रहा है। अभी मैं करंट बैलेंस पे देता हूँ, करंट बैलेंस पे देखने के साथ साथ यहाँ पे बैलेंस इतना दिखा रहा है। और अगर आप चाहते हो कि आपका रोज़ का कितना यूनिट ख़त्म हो रहा है वो माई बिजली में चेक करने के लिए, तो व्यू यूजेस प्लान का एक ऑप्शन आएगा, जैसे कि देख सकते हो, तो इसमें क्लिक करो। इसमें क्लिक कर देने के बाद आपका कितना हो रहा है, जैसे कि अभी गर्मी का सीज़न है, अभी एसी भी लगता है, तो यहाँ पे देख सकते हो जो कि कल है 21 जुलाई गया, कल मेरा 23 यूनिट एक दिन में गया है, ये देखो 23 यूनिट। और उससे पहले 20 जुलाई को 18 यूनिट, उसके बाद 19 जुलाई को 18 यूनिट, इस तरफ से देख सकते हो।
तो इसी तरह से आप चेक कर सकते हो रोज़ कि आपका कितना बैलेंस है और कैसे बैलेंस को ऐड करना है, जैसे कि मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखा दिया।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप आपकी my bijulee app में इसी तरह से रिसर्च कर सकते हो, चाहे 2000 हो, चाहे 3000 हो, चाहे 200 हो, कुछ भी रिसर्च आप इस तरह से एक क्लिक पे कर सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी करके उसके साथ जो बेल है ऑल वाला बेल पे दबा के जरूर रख देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।